हेलो स्पोर्ट्स फैंस, हमारे चैनल SportsStudio में आपका स्वागत है। आज की बड़ी खबरों की बात करें जो खेल की दुनिया में छाई हुई हैं, तो सबसे पहले ShikharDhawan भारतीय टीम के नए कप्तान बन गए हैं। जी हाँ, विराट कोहली को हटाया नहीं गया है क्योंकि एक टीम भारत की England में है जो उसे NewZealand के खिलाफ टेस्ट चैंपियनशिप खेलनी है, साथ ही साथ उसके बाद उसे पांच टेस्ट मैचेस भी खेलने हैं। इसीलिए भारतीय चयनकर्ताओं ने ये सही समझा कि एक और टीम भारत की बनाई जाए जिसे श्रीलंका भेजा जाए और उस टीम का कैप्टन ShikharDhawan को बनाया गया है। उस टीम में भुवनेश्वर कुमार को वाइस कैप्टन बनाया गया है। बहुत सारे नए खिलाड़ी हैं लेकिन जो भारत के लिए नए नहीं हैं क्योंकि हम उन्हें आईपीएल में देख चुके हैं, जैसे कि ऋतुराज गायकवाड़ हो गए, देवदत्त पडिक्कल हो गए, चेतन सकारिया हो गए, इन सबको मौका दिया गया है। दरअसल क्या है ना दोस्तों कि हर कोई इस दुनिया में भारत के साथ क्रिकेट खेलना चाहता है। क्यों? क्योंकि भारत क्रिकेट का पावर हाउस है, मनी हाउस है। भारत के साथ खेलते हैं तो आपको पैसे मिलते हैं। अब भारत को भी अगर इंटरनेशनल क्रिकेट में अपना दबदबा बनाना है तो हर किसी को खुश करना पड़ता है। इसीलिए अब एक टीम हमारी England में है, एक टीम हमारी श्रीलंका जाएगी, वहाँ पे उसे तीन वनडे मुकाबले और एक टेस्ट मैच खेलना है, माफ़ कीजिए तीन टी ट्वेंटी मुकाबले और तीन वनडे मैच खेलने हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो अब ये सब बहुत अक्सर होगा कि भारत की एक टीम वहाँ खेल रही है, भारत की एक टीम वहाँ खेल रही है। दूसरी बड़ी खबर जो है वो क्रिकेट अपडेट आपको दे देते हैं। तो कल दो टेस्ट मैचेस शुरू हुए। पहला टेस्ट मैच जो शुरू हुआ वो England और NewZealand के बीच में है। अब NewZealand ने क्या किया है कि NewZealand ने भारत के खिलाफ जो फाइनल मुकाबला टेस्ट चैंपियनशिप का है उसमें अपने कुछ खिलाड़ियों को आराम और फ्रेश उतारने के लिए उसने कल England के खिलाफ अपने छः खिलाड़ियों को आराम दिया। जी हाँ, छः खिलाड़ी NewZealand के नहीं खेले, फिर भी England के खिलाफ अच्छे उसने अच्छा प्रदर्शन किया। England ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी की, दो सौ अट्ठावन रन उसने बनाए। रॉरी बर्न्स जो इसने पिछले मैच में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया था, उन्होंने इक्यासी बनाए, इक्यासी रन। डैन लॉरेंस जो अभी भी क्रीज पर मौजूद है, उन्होंने सड़सठ रन बनाए। ट्रेंट बोल्ट, मैट हेनरी और एजाज पटेल, ये तीनों पहली बार इस दौरे पर England में खेल रहे हैं और माना जा रहा है कि भारत के लिए तैयार हो रहे हैं, तो इन्होंने दो दो विकेट लिए। वहीं देर शाम को वेस्टइंडीज़ का मुकाबला शुरू हुआ। वेस्टइंडीज़ के घर गई है साउथ अफ्रीका की टीम। वेस्टइंडीज़ की टीम 97 रन पर ऑल आउट हो गई। लुंगी एंगिडी और आंद्रे नोकिया ने चार चार विकेट लिए। साउथ अफ्रीका की भी बल्लेबाजी आ गई, उसके एक सौ अट्ठाईस रन बने हैं, चार विकेट उसके खो गए हैं। मार्करम ने साठ रन बनाए हैं। वहीं वेस्टइंडीज़ की तरफ से अपना पहला मैच खेल रहे JasonSeals ने अभी तक चार में से तीन विकेट अपने नाम किए हैं। तो ये तो थी टेस्ट मैच की बात। एक और प्रीमियर लीग, अगर हम पाकिस्तान प्रीमियर लीग की बात करें तो वहाँ पे भी मुकाबले शुरू हो गए हैं। कल लाहौर का ने पेशावर को हराया, मुल्तान ने कराची को हराया। और अब अगर अंक तालिका में अगर आप देखें, अगर आपको पीएसएल में इंटरेस्ट है तो लाहौर, लाहौर और कराची की टीमें जो है वो नंबर एक पर मौजूद हैं। फुटबॉल फैंस के लिए बहुत बड़ा दिन है क्योंकि यूरो मुकाबले शुरू होने वाले हैं। आज रात साढ़े बारह बजे, मतलब तब तक कल हो चुका होगा, लेकिन हम आज, आज कहते हैं कि साढ़े बारह बजे ये मुकाबले शुरू हो जाएंगे। ग्रुप ए का आज एक मुकाबला खेला जाना है और ग्रुप ए में कौन-कौन सी टीमें हैं? इटली है, स्विट्ज़रलैंड है, टर्की है और वेल्स है। तो आज मुकाबला होगा रात के साढ़े बारह बजे टर्की और इटली के बीच में।
इटली को हमेशा से, चाहे वो यूएफा हो, चाहे वो फुटबॉल वर्ल्ड कप हो, एक बड़ी टीम माना जाता है। जैसे कहते हैं ना कि ऑस्ट्रेलिया साल भर वो कैसा भी खेले, लेकिन जब भी आईसीसी की टूर्नामेंट्स होती हैं, चाहे वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हो, चैंपियंस ट्रॉफी हो या वनडे वर्ल्ड कप हो, ऑस्ट्रेलिया हमेशा एक नए तेवर के साथ आती है। वैसे ही इटली की टीम यहाँ पर है। और भारतीय फैंस के लिए जो बहुत बड़ी खबर है और बड़ी दुख देने वाली खबर है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में एशियन गेम्स में भारत में बॉक्सिंग के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले DingkoSingh अब हमारे बीच नहीं रहे। ये सचमुच एक बहुत ही बड़ा सदमा है बॉक्सिंग की दुनिया को। बयालीस साल के, सिर्फ 42 इयर्स के थे DingkoSingh और बॉक्सिंग की दुनिया में उन्होंने भारत को एक नया सूरज दिया था, एक नई राह दी थी कि उन्हीं को देखते देखते विजेंद्र सिंह जैसे बॉक्सर हमेशा सीखते रहे, आगे आते रहे। Liver cancer की वजह से उनकी मौत हो गई। देखिए दोस्तों, किसी भी खेल में, कोई भी खेल ऐसा खेलना जो आपके देश में पहले नहीं खेला गया हो, इसीलिए हम अगर दीपा कर्माकर की बात करते हैं, क्योंकि जिम्नास्टिक में भारत का नाम नहीं है, भले ही वो कुछ बहुत बड़ा इंटरनेशनल लेवल पे मेडल नहीं जीत पाई हो, लेकिन एक जनरेशन को दीपा ने इंस्पायर किया है, साइना नेहवाल ने इंस्पायर किया है। ऐसे ही DingkoSingh थे जिन्होंने एक पूरे देश में बॉक्सिंग की लहर दौड़ गई उनकी जीत के बाद। और आप देखते हैं कि अब एक बॉक्स, एक बॉक्सिंग में बहुत बड़ा पावर भारत बन के उभरा है। तो ये तमाम खबरें आज सुबह की सुर्खियां हैं। ऐसे ही हम रोज़ कोशिश करेंगे जो कि दिन की बड़ी खबर है सुबह सुबह आप तक पहुंच जाए। तो प्लीज़ आप हमें लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जब भी हम एक नया वीडियो डालें वो आप तक पहुंच जाए। यूरो शुरू होने वाला है, कौन है उसके प्रबल दावेदार, ये वीडियो भी हमने बनाया है। और आप अगर पैसा लगाने के शौक़ हैं फैंटेसी गेम्स में तो आप हमारे ये वीडियो ज़रूर देखेंगे, आपको पता चल जाएगा किस पर कितना दाव लगाया है। शुक्रिया।